यदि आप वीडियो एडिटर हैं, कैमरामैन हैं, डायरेक्टर हैं, प्रोड्यूसर हैं या ई लर्निंग का कोई काम आप कर रहे हो तो आपको Green Screen के बारे में जानकारी होना अति आवश्यक है। Chroma Key विजुअल इफेक्ट का एक टेक्निक है जिसमें हम अपने पीछे शूट किए गए बैकग्राउंड को रिमूव कर देते हैं और उसकी जगह अपना कोई आवश्यक या मनपसंद Video Background, इमेज बैकग्राउंड को रिप्लेस कर दिया जाता है। इस टेक्निक को हम Chroma Key या Green Screen की टेक्निक के नाम से जानते हैं। Hello friends, welcome to Mantra. मेरा नाम है रामा। हम बात कर रहे हैं आज video editing में Chroma Key के बारे में। किसी भी video editing में Chroma Key करने के लिए आपको कई सारे टूल्स होते हैं, उनके बारे में जानकारी होना आवश्यक है। हम आपके लिए लेकर के आए हैं Green Screen टेक्निक्स को किस प्रकार video editing में प्रयोग करेंगे उसको हम जानेंगे। इसके लिए हम चलते हैं Premiere Pro का प्रयोग करके कि बताते हैं किस प्रकार हम Green Screen का प्रयोग करके video editing में उपयोग कर सकते हैं।
आज हम आपको बताते हैं क्रोमा कैसे करना है। Chroma Key जैसे अगर आप तक नाम सुना होगा, Chroma Key किस तरह किया जाता है। आज हम आपको अपने ही सूट पे बताते हैं कि किस तरीके से Chroma Key किया जाता है। क्रोमा सूट क्या होता है कि जब आप कोई भी सूट करते हैं, ये किसी एक पर्टिकुलर कलर, जरूरी नहीं कि ग्रीन कलर ही हो, ब्लू कर सकते हैं, रेड कर सकते हैं, व्हाइट, कोई भी कलर हो सकता है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं कि क्रोमा किसी भी कलर का एक कलर का हो, लेकिन एक कलर का होना चाहिए। कपड़ा पहन रखा ना वो सेम नहीं होना चाहिए, जस्ट अपोजिट होना चाहिए। नहीं तो क्या होगा कि क्रोमा के साथ में जिस आपके जिस पार्ट में वो कलर आ रहा होगा ना, वो कलर भी रिमूव हो जाएगा। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, थोड़ा इन लेते हैं यहाँ पर और इसको हम यहाँ पे रख लेते हैं जिसको हमको Chroma Key करना है। ये इस तरीके से ये सूटेड है, मटेरियल है। अब आपको ये देखना पड़ता है इसके नीचे कोई और बैकग्राउंड लगाना चाहते हैं। जैसे हमने यहाँ पर इसको हम एक बैकग्राउंड लगा लेते हैं। हम चाहते हैं कि जब Chroma Key उसके बाद ये बैकग्राउंड आए, राइट। तो यहाँ पर हमने एक ये बैकग्राउंड, एक बैकग्राउंड। और आपको यदि आवाज़ पे कोई काम नहीं करना है तो आवाज़ को आप म्यूट कर दीजिए, क्योंकि आपको बार-बार, क्योंकि आवाज़ पे काम नहीं करना तो बार-बार वो डिस्टर्ब क्रिएट करेगा, राइट। तो यहाँ पर हमने थोड़ा वो पोर्शन लेते हैं जहाँ बात कर रहे हैं। इफेक्ट का जो है मीनू है वो आपको लाना होगा। व्यू में जाएंगे, इफेक्ट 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 इफेक्ट, ये इफेक्ट है, राइट। शिफ्ट सेवन पे क्लिक करें, ये यहीं आएगा। इसको उठा के यहाँ ड्रॉप कर लो तो आपको ये टैब में आ जाएगा। यहाँ जब जाते हैं वीडियो इफेक्ट में जाएंगे, वीडियो इफेक्ट में आपको कीनिंग नाम का एक ऑप्शन मिलता है। यहाँ सबसे बेस्ट काम करता है ultra key. You can drag and drop on your video, ठीक है। आप यहाँ पर देखो कोई भी एक्शन नहीं हुआ है, जरूरी नहीं कि कोई एक्शन ना हो तो आपका काम नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर हम इसको क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद इफेक्ट कंट्रोल में जाएंगे, सही इसको सेलेक्ट करेंगे तो इफेक्ट कंट्रोल जब जाएंगे तो यहाँ अल्ट्रा की आपकी जो है ऑप्शन जो आपने फिल्टर डाला था ना, वो आपको यहाँ पर मिल जाता है। अब यहाँ पर एक सिलेक्शन होता है, इसको सेलेक्ट करें और यहाँ जाके क्लिक कर लें।
अब आपका देखिए वो कलर, जो कलर आपने सेलेक्ट किया है वो कलर जो है आपका रिमूव हो गया। लेकिन अभी बहुत सारी प्रॉब्लम्स ये हैं, इसमें क्या है फाइन ट्यून करना पड़ता है कि यहाँ पर देखो ये एजेस, इसकी जो सूट जो हमने किया है वो प्रॉपर लाइटिंग नहीं है, थोड़ा सा बैकग्राउंड में भी उतनी थोड़ा हैसेस हैं, थोड़ा सा प्रॉब्लम्स है, तो इसलिए ये आपको जो प्रॉब्लम्स दिख रही है उसकी वजह से दिख रही हैं, क्योंकि उसमें प्रॉब्लम है। तो इसका मतलब ये नहीं कि वो सही नहीं हो सकता। आप एक बार करने के बाद आप चाहें तो एक दो जगह पे जा करके क्लिक कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर कोई प्रॉब्लम, यहाँ इसको सेलेक्ट कर लेंगे तो हो सकता है कि आपके क्लिक करने से वो सारी समस्या थोड़ी सी रिमूव हो जाए। नहीं हो पा रही है तो यहाँ पर नीचे कई सारे ऑप्शंस दिए गए हैं। इन ऑप्शन में जा कर के आप स्प्लिट जनरेशन है, मैटर क्लीनअप है और मैटर ये यहाँ ट्रांसपेरेंसी थोड़ी सी आप करके अब देखिए, अब देखना ये किससे आपको फ़र्क ना पड़े। साइडों को थोड़ा सा साइडों को हम कम करेंगे तो वो चीज़ें थोड़ी सी रिमूव हो जाएंगे। देखो हो रही, और टॉलरेंस थोड़ी सी बढ़ा देंगे। ये, ये देखा पेडेस्टल है ना, इसको थोड़ा सा बढ़ाइए, अब देखिए एकदम आपका एकदम क्लीन हो जाएगा। हो गया। अक्सर जब चश्मा कोई लगाता है ना, उसमें क्रोमा में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम चश्मे के अंदर होती है। चश्मे के अंदर क्या होता है देखिए आप, कि जब हम तिरछा जाएंगे ना तो क्या होता है उसमें जो, जो ट्रांसपेरेंसी होती है तो वो थोड़ा सा क्या होता है कि ये जो है उस चश्मे के थ्रू आपका बैकग्राउंड कलर आ रहा था, तो उस, उस पोर्शन की जो पिक्सल की इंफॉर्मेशन होती है एग्जैक्ट वैसी नहीं होती जैसे कि। और इसके अलावा यहाँ पर जब नीचे जाते हैं तो कुछ और ऑप्शन मिलते हैं। यदि आपको इन ऑप्शंस को आप देख सकते हैं, यदि आपको लगता है कि इन ऑप्शन से कोई ये है कलर सेपरेशन, कई बार इनका बहुत अहम रोल हो जाता है कि जब आप कलर सेपरेट नहीं हो रहा है, कंटेंट टॉलरेंस ऑफ एंड कलर करेक्शन, यदि आप कलर करेक्शन वगैरह करना चाहते हैं तो भी आपके पास जैसे हो जाता है कंटेंट आपका प्रॉपर नहीं हो रहा है तो आप यहीं पे आपके पास सिचुएशन देख रहे हैं, हो गया ना, तो यहीं से आप थोड़ा सा कंटेंट को थोड़ा सा और बेहतर बना सकते हैं। क्योंकि ये ऑलरेडी कट गया तो अब ज़्यादा आपको करने की आवश्यकता नहीं है। सॉफ्ट वगैरह कोई और करना हो तो यहाँ पर कई सारे ऑप्शंस होते हैं, तो उनको आप यूटिलाइज़ करके इस तरीके से काम कर सकते हैं। जैसे हमने कलर करेक्शन देखो अब ज़्यादा हो गया, कहीं पर आपको ज़्यादा हो जाए है ना, लग रहा है ना ज़्यादा टाइप, हल्का सा ज़्यादा लग रहा है। इसमें एक और फ़ायदा होता है कि जैसे आपको ये बहुत ज़्यादा क्लोजअप लग रहा है तो आप इसको जब आप मुडी वो करेंगे, कलर को थोड़ा सा हम यहाँ पर जीरो कर देते हैं, ये देखिए यहाँ पर अब ये रेडिश हो गया, देखो रेडिश आ रहा है राइट। तो हम थोड़ा सा इसको हम स्किन टोन को सही करने के लिए तो इसमें और पैरामीटर यहाँ से इस यहाँ से आप कंट्रोल नहीं कर सकती, तो इसको आप नीचे उसको ओपन कर लीजिए स्लाइडर ऑप्शन, तो आप इसको देख करके लाल पीला हरा गुलाबी कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन ऐसा करना नहीं होता है। जनरली आपको ये देखना होता है कि आपको एग्जैक्ट स्किन टोन क्या होती है, लगभग पीला हो गया, इसी के बीच में कुछ होगा, होता है दो पॉइंट आ जाते हैं, एक इधर जाएंगे तो कुछ और कलर, तो उसी के बीच में कुछ एडजस्ट करना होता है।
और वहाँ पर आपका जो एक्सपीरियंस है ना, वही काम आता है कि क्या बेटर होगा। ये लगभग स्किन टोन ऐसी होती है, राइट। लिमनेंस पे जाएं, लिमनेंस में आपको लगता है थोड़ा और स्किन रियलिटी के साथ ही होनी चाहिए। अब ये थोड़ा सा नेचुरल सा आ गया, राइट। आपका ये Chroma Key. अब यहाँ पर कोई टेक्स्ट लिखना है या कुछ भी लिखना है, कोई अब इसके अंदर कभी-कभी हम देखा हो वीडियो के आपके शकल आपके बॉडी के नीचे से कोई टेक्स्ट आ रहा है तो कुछ नहीं होता है। यहाँ ऊपर लेयर करिए, यहाँ पे हम क्या कर जाते हैं लेगसी टेक्स्ट से, ओके। फॉन्ट आपको या तो यदि आप रेगुलर यूज़ करें तो आपको पता ही होगा कौन सा लगाना है, नहीं तो आप यहाँ से चूज़ कर लीजिए। कलर नहीं आ रहा कलर इसमें अब येलो है, इसमें कलर या तो डार्क रेड चलेगा या तो ब्लैक चलेगा, ठीक है। ये आपको देखना पड़ेगा कि कौन सा आपको पसंद है। वैसे जनरली ब्लैक चला सकते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, ब्लैक वैसे निकल के आता है। आया समझ में? देखिए झकास एकदम। अब इसको आप चाहें तो कोई की मोशन दे करके आप आराम से देख रहे हैं कहीं और भी ले जा सकते हैं, कहीं भी आप कहीं पर किसी जगह पर आप इसको ले सकते हैं।
इस वीडियो में आपने सीखा कि वीडियो फिल्टर का उपयोग करके किस प्रकार हम ग्रीन स्क्रीन वीडियो को यूज करते हैं। आगे वाले वीडियो में हम आपको बताएंगे वीडियो फिल्टर के अतिरिक्त कई सारे अन्य ऑप्शन भी होते हैं जिसमें हम ग्रीन स्क्रीन बैकग्राउंड को रिप्लेस करने के लिए प्रयोग करते हैं। उसमें हम प्रयोग कर सकते हैं Chroma Key का, तो हमने वीडियो फिल्टर में प्रयोग किया। इसमें हम प्रयोग करते हैं Chroma Key फिल्टर के साथ साथ मास्किंग, क्रॉपिंग एंड स्केलिंग और कई सारे अन्य ऑप्शंस हैं जिसका प्रयोग करके आप video editing कर सकते हैं। तो अगले वीडियो में हम आपको बताएंगे मास्किंग कैसे करेंगे, क्रॉपिंग कैसे करते हैं और स्केलिंग का प्रयोग करके किस प्रकार Chroma Key का उपयोग किया जाता है, यानी क्रोमा शूटिंग वीडियो को किस प्रकार हम एडिट करते हैं। इस ट्यूटोरियल में इतना ही। यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमारे वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.